जानी ना तलवार की धार से ना गोलियों की बौछार से, बंदा डरता है तो परवरदिगार से। गाइस, मैं तो डायलॉग अच्छे से नहीं बोल पाया, लेकिन ये डायलॉग आपने जरूर मशहूर एक्टर राजकुमार जी के मुंह से सुना होगा। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि राजकुमार जी के कुछ डायलॉग उन्होंने नहीं बल्कि मशहूर कॉमेडी एक्टर जॉनी लीवर ने बोले थे, तो आप क्या कहेंगे? चलिए जानते हैं इसके पीछे का सच, लेकिन उससे पहले हमारे टू मोटिवेशन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दरअसल जवाब फिल्म की शूटिंग के दौरान ही राजकुमार जी को पता चला कि उन्हें थ्रोट Cancer हो गया है, लेकिन उन्होंने बिना किसी को बताए शूटिंग जारी रखी। फिल्म की शूटिंग पूरे होने के बाद जब डबिंग की बारी आई तो फिल्म के प्रोड्यूसर केसी शर्मा को पता चला कि राजकुमार की आवाज पहले जैसी दमदार नहीं निकल पा रही है। जब उन्होंने इस बारे में राजकुमार जी से बात की तो राजकुमार जी ने बताया कि उन्हें थ्रोट Cancer हो चुका है, जिसकी वजह से वो अपनी दमदार आवाज को खो चुके हैं। इसके बाद केसी शर्मा काफी परेशान हो गए, लेकिन वो कहते हैं ना कि जहां चाह वहां राह। उन दिनों जॉनी लीवर बड़े-बड़े सुपरस्टार की मिमिक्री करने के लिए काफी मशहूर हुआ करते थे। यही नहीं, वो राजकुमार की मिमिक्री भी हूबहू कर दिया करते थे। बस फिर क्या था, जॉनी लीवर को फिल्म की डबिंग के लिए बुलाया गया। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि साल उन्नीस सौ पचानवे में हिट हुई जवाब फिल्म में एक भी डायलॉग राजकुमार साहब की आवाज में नहीं था, बल्कि उनकी जगह पर जॉनी लीवर की आवाज को इस्तेमाल किया गया था। और दुख की बात यह है कि कुछ दिनों बाद ही राजकुमार साहब की थ्रोट Cancer की वजह से मौत हो गई थी और बॉलीवुड ने अपना एक बेहतरीन सितारा खो दिया था। गाइस, राजकुमार साहब की दमदार आवाज के लिए एक हार्ट तो बनता है। मिलता है अगली वीडियो में।